जमीनी विवाद में घाय अधेड की इलाश के दोरान ट्रामस सेंटर में मौत नमस्कार में हूँ एशाली और आप देख रहे हैं के पेपी अंडेरूस कैसर गंच थानाशेतर के ग्राम पंचायत मेरपूर चिल्वा में तालाप पाटने को लेकर हुआ खोनी संघर्ष जिसमें ग्यांचंद्र यादव उम्रथावन वर्षी ए ट्रामस सेंटर में मौत जिनकी हो गई उन्हें के परिचनों वह ग्रामेडों ने बताया कि सारे गाउं का पानी किसी तालाप में आता और यहां तालाप आबादी की जमीन चुकी विपक्षी लल्लू ब्रिच कुमार के द्वारा जेसी बी से तालाप से पटवा रहे थे तबी ग्यानचंद्र यादाव मौके पर जाकर मना किये उसी बीच में विपक्षी दरों ने लाठी डंडे से वार कर दिया उसी जगह पर लो लोहान होकर गिर गये परिचनों ने CSC के सरगंजी लाया डॉक्टरों ने उन्हें ट्रामस सेंटर रेफर कर दिया यहां घटना किस्तीन 222 दिन सोमवार रातरी आठ बजे की है उसे दिन से ट्रामस सेंटर में दवा इलाज चल रहा था आज उनकी मौत हो गई है परिचनों को सूचना मिलते ही रो रोकर बुरा हाल है वज़े से वह अपना है समिश्टा तो क्या चैन वीवाद हो गया था तो कौन चोट ना इसने चोट खाया है तो मरा आले अच्छा कहां पर है वह लखनों में अपना नाम बताए वह अंजनी पूराना तालाब था आबादी में यह इसी को लेकर के यह दिन से वीवाद चल में उल्हाँ जाता है और हमारे पापा इस पो मना कर रहे है कि इसको ना पाटी है तो धंकी दे रहे ते काखी दिनों से यह दिनों से परफोजब यहां सो मोहर को 21 सारी को चलने लेकि जीसरी वह आये मना करने के लिए वो लोग मारे पीटे और यहीं पे लाल्लू जिकायत करने से पहले ही हमारे पिता जी के ऊपर पाइब लुप चारसो बावान और करके कई मुकद में दर्ज हो गए चार पांच मुकद में अच्छा और जब हमने दिया तो फिर्फ तीन सो त्याइस और पांसो चार पांसो छे दर्ज हुआ बाकि कोई विसेज ज्यादा अमलब करवाई नहीं की गई ज्यादा विसेज करवाई नहीं की गई अब खुद जुने उने मारा वो खुद कल भी थाने में बैटे थे स्याम उर्टिवाकर और पर्फों भी बैटे थे आज पूर है यह कुई स्पार कर गए जी कौंसा ग्राम है चिल्वा मीरपूर थाना कौंसा है कैसर गांड जिला आपका नाम पूरा क्या है तंजिनी कुमार यादोब आप नाम ग्यान चंद्रियादों तंडबाद